फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग तीन क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। सबसे पहला जो क्वेश्चन है उसके अंदर मुझे टैक्स अमाउंट कैलकुलेट करना है। यहाँ पर मुझे कंडीशन गिवन है एंड जो चैलेंज है वो चैलेंज ये है कि फर्स्ट कॉलम के अंदर जो डेटा है वो मर्ज्ड है। अगर मैं सेकंड क्वेश्चन की बात करता हूँ, सेकंड क्वेश्चन के अंदर मुझे टोटल सेल्स निकालना है जहाँ भी सिटीज न्यू से स्टार्ट होती हैं एंड यहाँ पर मुझे टोटल सेल्स निकालनी है उन सिटीज की जो डी से स्टार्ट होती है एंड एस पे खत्म होती हैं। एंड उसके बाद हम डिस्कस करेंगे थर्ड क्वेश्चन जिसके अंदर हमें एम्प्लॉयज का जॉब रोल दिया हुआ है, जिस बेसिस पे मुझे 2021 एंड 2023 का एक्सपेंस बजट निकालना है सेकंड टेबल से। इस क्वेश्चन के अंदर चैलेंज ये है, यहाँ पर जो जॉब रोल दिया हुआ है आपको वो जॉब रोल सेकंड टेबल के अंदर गिवन नहीं है। सो फ्रेंड्स, अगर आप सीखना चाहते हो कैसे एडवांस फॉर्मुलेस को यूज करके हम इन तीन क्वेश्चंस को सॉल्व करने वाले हैं तो इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है प्रदीप कुमार और मैं आप सभी का स्वागत करता हूं mdata finnovatics के यूट्यूब चैनल पे। अगर आप इस चैनल पर नए हैं एंड Excel से रिलेटेड कुछ भी सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें and press the bell icon ताकि इस तरह के इंटरेस्टिंग एंड नॉलेजेबल वीडियोस आप कभी मिस ना कर पाएं। सो डिस्कस करते हैं सबसे पहला क्वेश्चन, जहां पर मुझे लोकेशन, डेट, कस्टमर्स की आईडी, उनका अमाउंट दिया हुआ है एंड मुझे कैलकुलेट करना है टैक्स अमाउंट। अब टैक्स अमाउंट कैसे कैलकुलेट होगा, हमें इस टेबल से परसेंटेज को पिक करना है एंड उसको मल्टीप्लाई करना है अमाउंट के साथ। तो आप कहेंगे सर ये तो बहुत ही ईजी क्वेश्चन है, बिल्कुल सही बात है। सो यहाँ पर हम यूज करेंगे VLOOKUP का फॉर्मूला, जिसमें हम इस वाली लोकेशन को पिक करके इस वाले टेबल से टैक्स परसेंटेज को कैलकुलेट करेंगे। सो यहाँ पर मैं यूज करता हूँ VLOOKUP, इस वाले सेल को मैं सेलेक्ट करता हूँ, कॉमा, इस वाले टेबल को सेलेक्ट करता हूँ एंड फ्रीज करूंगा F4 से, कॉमा टू कॉमा जीरो। फ्रेंड्स, अगर आपको VLOOKUP का फॉर्मूला नहीं आता है तो ऊपर आई बटन पे क्लिक करके आप वीडियो देख सकते हो VLOOKUP का फॉर्मूला क्या होता है एंड कैसे आप उसको डिटेल में Excel के अंदर यूज कर सकते हैं। सो यहाँ पर मैं ब्रैकेट क्लोज करता हूं एंड हिट एंटर। सो अभी के लिए मैंने यहाँ पर परसेंटेज कैलकुलेट किया है, टैक्स परसेंटेज। टैक्स अमाउंट निकालने के लिए मैं मल्टीप्लाई करूंगा इस अमाउंट के साथ एंड यहाँ पर मेरे पास निकल गया टैक्स अमाउंट। बट इसी फॉर्मूले को अगर मैं नीचे तक ड्रैग करता हूं, यहां पर आप देख पाएंगे मल्टीपल सेल्स में हमें एरर मिल रहा है। वो क्यों? क्योंकि यहां पर जो रेफरेंस लगाया हुआ है वो आपका फर्स्ट कॉलम से एंड फर्स्ट कॉलम में एक्चुअल में जो वैल्यूज हैं वो मर्ज्ड हैं। तो इसका सॉल्यूशन क्या है? इसका सॉल्यूशन ये है कि हमें एक कॉलम के अंदर सेल्स को अनमर्ज करना है। वो आप कैसे कर सकते हो? उसके लिए मैं एक कॉलम को सेलेक्ट करके होम पे जाके एंड यहां से मैं सेलेक्ट करूंगा मर्ज एंड सेंटर, जिसके थ्रू क्या होगा, इस सेलेक्टेड कॉलम के अंदर जितना भी डेटा आपका मर्ज था वो अनमर्ज हो गया। अब हमारी रिक्वायरमेंट क्या है, जो हमारे पास ब्लैंक सेल्स हैं इनको हमें फिल करना है ऊपर वाले सेल से। यहां पर मुझे चाहिए दिल्ली, यहां पर चाहिए मुझे फरीदाबाद, यहां पर चाहिए मुझे गुड़गांव एंड सो ऑन। तो इसके लिए आपको क्या करना है, इसके लिए आपको एक ट्रिक यूज करनी है। जो भी आपका फर्स्ट ब्लैंक सेल है वहां से नीचे तक के डेटा को सिलेक्ट करना है एंड वो भी वो कॉलम जिसके अंदर हमें वैल्यूज को फिल करना है। उसके बाद आपको प्रेस करना है F5 and यहां पर आपको क्लिक करना है स्पेशल पे आपको क्लिक करना है ब्लैंक्स एंड क्लिक ओके। इसके थ्रू क्या होगा, जो ए कॉलम है उसके अंदर जो भी ब्लैंक सेल्स हैं वो सेलेक्ट हो जाएंगे, क्योंकि हमें उन्हीं के अंदर वैल्यूज को फिल करना है। अब आपको प्रेस करना है इक्वल टू साइन एंड उसके बाद आपको सेलेक्ट करना है ऊपर वाली सेल की वैल्यू एंड यहां पर आपको ध्यान देना है। अब आपको प्रेस करना है कंट्रोल एंटर। फ्रेंड्स, आपको सिर्फ एंटर प्रेस नहीं करना, अगर आपने एंटर प्रेस किया तो काम नहीं होगा, आपको कंट्रोल के साथ एंटर प्रेस करना है, जिससे क्या होगा, ऊपर की जो भी वैल्यू है वो नीचे फिल हो जाएगी। अब इन सेल्स के अंदर फॉर्मूला लगा हुआ है, आप ध्यान से देखें यहां पर फॉर्मूला लगा हुआ है मेरा। अब इस फॉर्मूले को रिमूव करने के लिए मुझे इस कंप्लीट कॉलम को सेलेक्ट करना है, कंट्रोल सी से मैं कॉपी करूंगा, उसके बाद मुझे जाना है होम टैब पे, पेस्ट के अंदर पेस्ट स्पेशल को सेलेक्ट करूंगा एंड यहां से मुझे सेलेक्ट करना है वैल्यूज एंड ओके। सो इस तरीके से इस कॉलम में से जो आपके फॉर्मुलेज लगे हुए हैं वो रिमूव हो जाएंगे। अब यहां पर जो हमने फॉर्मूला लगाया हुआ था ई कॉलम के अंदर वो आपका बिल्कुल ठीक काम करेगा। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर मुझे मल्टीपल सिटीज दी हुई हैं एंड उनकी टोटल सेल्स दी हुई है। अब यहां पर मेरी पहली रिक्वायरमेंट ये है, मुझे टोटल सेल्स निकालनी है उन सारी सिटीज की जो न्यू से स्टार्ट होती हैं। सो यहां पर मुझे लगाना है सम इफ का फॉर्मूला। सो फ्रेंड्स, अगर आपको सम इफ का फॉर्मूला नहीं आता है, ऊपर आई बटन पे क्लिक करके आप वीडियो देख सकते हो सम इफ का फॉर्मूला क्या होता है एंड कैसे आप उसको Excel के अंदर यूज कर सकते हैं। अब यहां पर सम इफ के फॉर्मूले के अंदर जो रेंज है वो होगी मेरी सिटी, कॉमा। अब आता है क्राइटेरिया। क्राइटेरिया यहां पर इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि मुझे वो डेटा चाहिए जो न्यू से स्टार्ट होता है। सो यहां पर अगर क्राइटेरिया के अंदर मैं सिर्फ न्यू डालूंगा तो देखते क्या होता है। कॉमा सम रेंज मैं सेलेक्ट करूंगा सेल्स वाला क्योंकि मुझे टोटल सेल्स चाहिए, ब्रैकेट क्लोज हिट एंटर। सो यहां पर आउटपुट आया जीरो। जीरो क्यों आया? क्योंकि यहां पर जो हमने क्राइटेरिया लिखा है वो लिखा है न्यू, बट इस डेटा के अंदर कहीं भी सिर्फ और सिर्फ न्यू नहीं आता है। हमें उस डेटा का टोटल निकालना है जो न्यू से स्टार्ट होता है, जिसके लिए न्यू के बाद आपको लगाना है एस्ट्रिक साइन। ये कीवर्ड है जो हम यहां पर यूज कर रहे हैं। एंड जैसे ही आपने एंटर हिट किया, यहां पर कैलकुलेट हो गया टोटल सेल्स। अब इस एस्ट्रिक का मतलब क्या है? एस्ट्रिक का मतलब है कुछ इंफॉर्मेशन, कुछ डेटा। यहां पर हम Excel को इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं कि न्यू मेरा सबसे पहले आना चाहिए, उसके बाद कुछ भी डेटा हो सकता है। दो लेटर का हो सकता है, चार लेटर, दस लेटर, पचास लेटर, कितने भी लेटर्स का डेटा हो सकता है। हमें सिर्फ और सिर्फ उस क्राइटेरिया को पिक करना है जहां पे न्यू स्टार्टिंग में आता है एंड उसके बाद कोई इंफॉर्मेशन हो सकती है। इसी तरीके से हम सॉल्व करेंगे सेकंड क्वेश्चन, जहां पर हमें निकालना है टोटल सेल्स उन सारी सिटीज की जो डी से स्टार्ट होती है एंड एस पे खत्म होती है। तो इसके लिए यहां पर यूज करना है अगेन आपको सम इफ का फॉर्मूला। रेंज हो जाएगा मेरा सिटीज, कॉमा। अब मुझे डालना है क्राइटेरिया। यहां पर क्राइटेरिया के अंदर हम डालेंगे डी एस्ट्रिक एस। अब यहां पर डी एस्ट्रिक एस क्यों डाला है? यहां पर हम Excel को इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं, सबसे पहले आना चाहिए डी, लास्ट में आना चाहिए एस, उसके बीच में कुछ भी इंफॉर्मेशन हो सकती है, हमें नहीं पता क्या इंफॉर्मेशन, बस हमें इतना पता है कुछ ना कुछ इंफॉर्मेशन है। डी स्टार्ट में होना चाहिए, एस एंडिंग में होना चाहिए, that's it. Comma sum range के अंदर हम डालेंगे सेल्स का column, bracket close, hit enter. इस तरीके से आपने कैलकुलेट किया टोटल सेल्स उन सिटीज का जो डी से स्टार्ट होती है एस पे खत्म होती है। अब चलते हैं लास्ट क्वेश्चन पे।
फ्रेंड्स, मेरे पास आप लोगों के लिए एक न्यूज है। इस कमिंग संडे को, जो है आपका 12 सितंबर 2021 मॉर्निंग में 9 बजे हम लोग यूट्यूब पे लाइव वेबिनार करने जा रहे हैं, जिसको आप लोग अटेंड कर सकते हो, जहां पर आप हमसे कोई भी क्यू एंड ए कर सकते हैं। जो भी आप प्रॉब्लम फेस करते हैं, चाहे आप बिजनेस में हैं, चाहे आप जॉब में हैं, जो भी आप चैलेंज फेस करते हैं डेटा से रिलेटेड, वो क्वेश्चंस आप हमसे क्यू एंड ए के अंदर पूछ सकते हैं लाइव यूट्यूब के ऊपर। प्लस वहां पर हम कुछ एडवांस ट्रिक्स भी सीखेंगे जो आप Excel के अंदर यूज कर सकते हो। सो फ्रेंड्स, मिलते हैं इस संडे को 12 सितंबर को मॉर्निंग में 9 बजे। इस थर्ड क्वेश्चन के अंदर हमें एम्प्लॉयज का डेटा दिया हुआ है, इन एम्प्लॉयज का जॉब रोल है एंड हमें निकालना है कि इन एम्प्लॉयज के जॉब रोल के बेसिस पे 2021 एंड 2023 का कितना एक्सपेंस बजट है। अब एक्सपेंस बजट दिया हुआ है मुझे सेकंड टेबल के अंदर एंड यहाँ पर चैलेंज ये है कि यहाँ पर जो जॉब कोड दिया हुआ है वो इस टेबल के अंदर जॉब रोल वाले कॉलम के अंदर बिल्कुल एंड में आता है। अब हमें देखना है कि यहाँ पर क्या ट्रिक यूज करनी है जिसके थ्रू हम एक्सपेंस बजट की वैल्यूज को फैच कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, ये वाला क्वेश्चन बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि यहां पर हम एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, बल्कि चार फॉर्मुलेस को एक साथ यूज करने वाले हैं। सो, अगर आपने चार फॉर्मुलेस को आज तक एक साथ यूज नहीं किया तो यहां पर आप बहुत कुछ सीखने वाले हैं। तो सबसे पहले हमें देखना है लॉजिक कि हम क्या लॉजिक अप्लाई करें यहां पर, क्योंकि मैं आपको बहुत सिंपल तरीके से समझाने वाला हूं कैसे आप मल्टीपल फॉर्मुलेस को एक साथ यूज कर सकते हैं। सेकंड टेबल के अंदर हमें दिया हुआ है जॉब कोड, जो इस डेटा के अंदर यहां पर जो ब्रैकेट है इस ब्रैकेट के बाद ही मेरा जॉब कोड आता है। तो मुझे ये देखना है कि ये ब्रैकेट जो है कौन सी पोजीशन पे आता है, जिसके लिए मैं सबसे पहले यूज करूंगा FIND का फॉर्मूला एंड FIND के अंदर डालूंगा मैं ये वाला ब्रैकेट कॉमा ये वाला cell, bracket close, hit enter. So यहां पर मैंने सबसे पहले कैलकुलेट किया है कि मेरा जो ब्रैकेट है वो कौन सी पोजीशन में आता है। यहां पर आपको एक चीज और ध्यान देनी है, यहां पर जो हमने रेफरेंस लिया है बी थ्री सेल का, इसके अंदर मुझे फ्रीज करना है कॉलम को, जिसके लिए मुझे एफ फोर को तीन बार प्रेस करना है। अब मैंने कॉलम को क्यों फ्रीज किया है, क्योंकि जब मैं इस फॉर्मूले को नीचे ड्रैग करूंगा तो, तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली, बट इसी फॉर्मूले को अगर मैं नेक्स्ट कॉलम में कॉपी करता हूं तो वहां पर मुझे एरर मिलेगा, तो जिसके लिए मैंने यहां पर कॉलम को ऑलरेडी फ्रीज कर दिया एंड यहां पर आउटपुट आता है 18। अब मुझे क्या चाहिए, अभी मुझे ये तो पता चल गया जो मेरा ब्रैकेट है ये एटीन पोजीशन पर आता है। अब मुझे क्या करना है, इस ब्रैकेट के बाद के दो लेटर्स को पिक करना है, ये लॉजिक है। सो यहां पर हम यूज करेंगे MID का फॉर्मूला। सो MID क्या करता है, MID मुझे अपने डेटा में से बीच में से कोई भी वैल्यू पिक करनी है उसमें हेल्प करता है। सो यहां पर टेक्स्ट हो जाएगा मेरा ये वाला cell, comma start number, start कहां से करना है, मुझे स्टार्ट करना है इस वाले ब्रैकेट के नेक्स्ट वाले लेटर से। सो मैं क्या करूंगा, जहां पर मैंने FIND का फॉर्मूला यूज किया है उसके आगे मैं डालूंगा प्लस वन, क्योंकि हमने FIND का फॉर्मूला यूज किया है इस ब्रैकेट के पोजीशन को जानने के लिए, बट प्लस वन को ऐड करने से ये मुझे उस ब्रैकेट के नेक्स्ट वाले लेटर की पोजीशन बताएगा। कॉमा नंबर ऑफ कैरेक्टर्स, कितने कैरेक्टर्स हमें एक्सट्रैक्ट करने हैं, हमें सिर्फ दो ही लेटर्स चाहिए, तो यहां पर मैं डालूंगा टू।
bracket close, hit enter. So यहां पर आ गया ईओ एंड इसके अंदर भी मुझे इस वाले रेफरेंस को फ्रीज करना है, जिसके लिए मैं F4 को तीन बार प्रेस करूंगा एंड हिट एंटर। सो इस तरीके से यहां पर मैंने जॉब कोड को निकाल लिया। इसी को अगर मैं नीचे तक ड्रैग करूंगा तो आप देख पाएंगे जॉब कोड को हमने करेक्टली यहां पर एक्सट्रैक्ट कर लिया है। अब मुझे क्या करना है, VLOOKUP के फॉर्मूले के थ्रू इस वाले जॉब कोड से सेकंड वाले टेबल से एक्सपेंस बजट को फैच करना है, जिसके लिए मैं यहां पर आगे लगाऊंगा VLOOKUP का फॉर्मूला। VLOOKUP के फॉर्मूले के अंदर ये हो जाएगा मेरा लुकअप वैल्यू कॉमा, इस जॉब कोड को मुझे कहां देखना है, मुझे सर्च करना है इस टेबल के अंदर F4 कॉमा। अगर आप कॉलम इंडेक्स नंबर के अंदर मैनुअली डालना चाहें तो वो भी डाल सकते हैं, फॉर्मूला यूज करना चाहें तो वो भी यूज कर सकते हैं। हम दोनों सिनेरियोज देखेंगे। सबसे पहले यूज करते हैं मैनुअल स्टेप। सो यहाँ पर कॉलम इंडेक्स नंबर मुझे चाहिए 2021 के लिए, जिसके लिए मैं यूज करूंगा 1 and 2 comma 0 bracket close hit enter. And इसी फॉर्मूले को मैं नीचे तक ड्रैग करूंगा तो मुझे आउटपुट मिल जाएगा। बट इस फॉर्मूले को अगर मैं कॉपी करके नेक्स्ट कॉलम में पुट करूंगा तो ये आउटपुट में मुझे सेम वैल्यूज देगा जो मेरे पास इस वाले डेटा के अंदर है। वो क्यों? क्योंकि हमने यहां पर जो रेफरेंस है, जो आपका 2 का रेफरेंस है, वो सेम रखा हुआ है। बट यहां पर मुझे ये 2023 का, जिसके लिए आपको डालना पड़ेगा 4 2 की जगह। एंड इस तरीके से यहां पर आप एक्सपेंस बजट निकाल पाएंगे 2023 का। बट यहीं पर अगर आप इसको डायनामिक करना चाहें, क्योंकि अभी के लिए हमने यहां पर मैनुअली यूज किया है, इसकी जगह आप फॉर्मूला यूज करना चाहें तो आपको यूज करना पड़ेगा MATCH का फॉर्मूला। MATCH के फॉर्मूले के अंदर लुकअप वैल्यू हो जाएगी ये वाली, जिसके अंदर मैं फ्रीज करूंगा रो को, कॉमा, इस वाले ईयर को मुझे सर्च करना है इस वाली रेंज के अंदर, F4 के साथ मैं इस रेंज को फ्रीज करूंगा, comma 0 bracket close hit enter. यहां से मैं इन वैल्यूज को रिमूव कर देता हूं। अब मैं इस वाले फॉर्मूले को कॉपी करके इन सारे सेल्स में एक साथ पेस्ट कर सकता हूं एंड मुझे एग्जैक्ट वैल्यू मिलेगी जो भी ईयर ऊपर मेंशन होगा। सो फ्रेंड्स, इस तरीके से हमने यहां पर VLOOKUP, MID, FIND and MATCH के चार फॉर्मूलेस को यूज किया है। सो मल्टीपल फॉर्मूलेस को एक साथ यूज करना कुछ भी कॉम्प्लेक्स नहीं है, इट्स जस्ट दैट आपका लॉजिक क्लियर होना चाहिए, क्या लॉजिक अप्लाई करके आपको आउटपुट लेके आना है। फ्रेंड्स, ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए, हमें आपके कमेंट्स का इंतजार रहेगा। सो फ्रेंड्स, याद रखिएगा इस संडे को मॉर्निंग में 9 बजे हम लोग यूट्यूब पे मिलने वाले हैं। एंड इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर कीजिए ताकि वो भी इस तरह के इंटरेस्टिंग चीजें सीख सकें। नेक्स्ट वीडियो में आपसे बहुत जल्दी मुलाकात होगी, तब तक के लिए good bye and take care.